नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का स्टेडी फोर सिविल सर्विसेज में मैं हूँ आपका अपना एजुकेटर शुभम पांचाल और स्वागत करता हूँ उत्राखंड सामन ग्यान लेक्चर सिरीज में जिसमें आज हम देखने वाले हैं उत्राखंड की कला एवं संस्क्रती क्या देखेंगे हम इस वीडियो लेक्चर सिरीज में आज हम उत्राखंड की कला एवं संस्क्रती दान अखीगा यह इस वीडियो लेक्चर सीरीज का 6 वाला पाटे 6 भाग है जिसमें हम कला संस्कृती को एक ही वीडियो में संपूर्ण अध्यन उत्राखंड का आपको इस वीडियो लेक्चर सीरीज में देखने को मिलेगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो को शुरू करने के पूर्व मैं आपसे कुछ इंफोर्मेशन शेयर करना चाता हूँ हमारे द्वारा कुछ पेड़ कोर्सेस चलाए जा रहे हैं जो All Civil Service Examinations for UPSC and Other State PSC, UPPCS, MPPCS, MBPSC के आप प्री एवं मुख्य परिक्चा की तयारी हमसे जुड़कर कर सकते हैं यदि आप हमारे पेड़ कोर्सेस को लेना चाते हैं तो स्क्रीन पर दिये गए नंबर 96960-66089 या 856480-530 पर संपर्ख कर सकते हैं साथ ही आप हमारा फ्री टेलिगराम ग्रूप जरू जोइन कीजिए हमको फेस्बुक पे फॉलो कीजिए सर्च कीजिए एड़ दिरेच स्टडी फॉर सिविल सर्फिसेस और बहने रहे हमारे साथ तो चलिए वेडियो को आज शुरू करते हैं उत्राखंच की कला एवं संस्क्रिती चूकी जिस पेकार मैंने आपको बता दिया है कि आज हम पढ़ने वाले हैं उत्राखंच की कला एवं संस्क्रिती जिसमें हम महा की कला, महा की संस्कृतिक धरोहर और राज के लोकनत्य, राज के लोकगीत, महा की वास्तु कला, महा की मुर्ति कला, महा की चित्र कला, महा की शिल्प कला, से विभिन प्रकारगी जो संस्कृति हमको देखने को मिलती है, जो कला ये हम संस्कृति का अध्यन हमको उत्राखंट से सम्मदित होता है वो इस सीरीज में आपको देखने को मिलेगा तो शुरुवात करेंगे हम उत्राखंट के प्रमुख लोक नत्य से तो चलिए उत्राखंट के प्रमुख लोक नत्यों की बात की जाये तो पहला आपका जो नत्य आता है वह आता है आपका धार् नत्य यदि हम धार्मिक नत्य की बात करें तो धार्मिक नत्य गीत एवं वाद्धियंत्रों के सरो द्वारा देवताओं के विशेश अलोकिक कमपन के रूप में होता है। अगले नत्य की ऊड़ का अगलता है एक अगल्य नत्य आपका अगला नत्य मात्मा Stevens मत जो जो नत्य कलाकार थे मर चुके हैं जिनका बहुत सकते हैं कि देहा असन हो गया है तो नत्र मत्कों के आत्मा को शांती करने के लिए अतंद करुणीक गीत रसों का गायन किया जाता है मत अशांत आत्मा में और यहां नत्य जमरू थाली के सरों के साथ किया जाता है और यहां नत्य के प्रकार होते हैं जैसे चर्या भू अगले नत्य की और देखते हैं अगला नत्य आपका रणभूत नत्य की बात हो रही है तो रणभूत नत्य के बारे में हम देखें तो गड़वाल जो छेत रहे आपका उत्तरखंड का उसमें जो लोग यूद्ध में वीरगती को प्राप्त होते हैं जो लोग यूद्ध में जो वीरगती को प्राप्त होते हैं उन्हें देवताओं के समान आदर सम्मान प्राप्त होता है और रणभूत नत्य इनी शहीदों की आत्मा की शांती के लिए उनके परिजन द्वारा किया जाता है जिसे देवता घिराना के नाम से भी जाना जाता है क्या किस नाम से नाता है इसे देवता घिराना के नाम से भी जाना जाता है रणभूर नत्य को अगले नत्य की और चलते हैं अगला नत्य आपका धडिया नत्य यदि हम धड़िया नत्य की बात करें तो धड़िया जो नत्य है वह बसंद पंचमी से लेकर मेश संक्रांती तक किया जाता है और इसमें खुले मेदान में जो विवायत लड़कियां होती हैं वे नत्य करती हैं और पहली बार जब माई के आती हैं तो इसके विशाय सामाजिक तथा आध्यात्मिक होते हैं दानकीगा वो जब पहली बार माई के आती है शादी होने के बाद तब वे नत्य करती है खुले मेदान के नीचे और वह नत्य बसंद रिशी से लेकर मेश संग्रांती के बीच मध्यकाल में होता है और यहाँ धड़या नत्य के नाम से जाना जाता है अगले नत्य की और चलते हैं अगले नत्य है आपका चोफुला नत्य यदि हम चोफुला नत्य की बात करें तो यहाँ गडवाल छेत्र का श्रंगार भाव प्रधान नत्य है दानकीगा गडवाल छेत्र कौन सा छेतर आपका गडवाल छेतर यहां गडवाल छेतर का शंगार भाव प्रधान नत्य है इसमें किसी वाध्य अंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है इसमें किसी भी प्रकार के वाग्य अंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है इसमें हातों से ताली बजा जाती है नत्य आता है आपका घसियारी नत्य जो हम घसियारी नत्य की बात करें या घसियारी नत्य के बारे में चर्चा करें तो घसियारी नत्य यह परवत शंक्ला में घास काड़ती हुई सम व्यसकाओं का नत्य है जो गीतों के स्वर दाधी के चमनाट में चलता है धानकिगा घसिय अगला नत्य है आपका थेला नत्य की बात करें तो थेला नत्य दीपा वाली तथा हरी बोधनी की रात में गड़वाल के गाओं में यह नत्य उस्व मनाया जाता है इसी के साथ अगले नत्य की बात करते हैं तो अगला नत्य आपका खुसोडा नत्य दीपा नत्य की बात करें तो यहां गती से मोज में किया जाने वाला नत्य है वाद दिसवरों में भी यह नत्य किया जाता है, जाना कि यह गती से मोज में किया जाने वाला एक प्रकार का नत्य है, इस फीड में यहाँ पर बोल सकते हैं, गती का उप्योग क्याता है, मोज क्याता है, पंखुडी पाप्सकाप करना जो सुनाओगा, पंखुडी प्रकार क जो नत्य होता है वह भी इसी पेकार का नत्य होता है परन्तु जो पंखुड नत्य होता है वो उत्रखंज राज्य में खुसोडा के नाम से जाना जाता है तो खुसोडा जो नत्य है वह गती से मोज में किये जाने वाला नत्य है और वाधिसरों में भी यह नत्य किया जाता है अगले नत्य क्यों चलते हैं अगला नत्य है आपका चांचडी नत्य की बात करें तो चांचडी जो नत्य है वह एक गड़वाल छेतर का धानकीगा वह गड़वाल छेतर का एक शंगार कहते हैं इसे और कुमाऊ में इसे क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? कुमाऊ में से जोड़ा कहा जाता है? देखे, नत्तों पर कोशन कैसे बनते हैं? पूछ लिया अगर, कि भीया हुडक की नामक وाध्ययंत्र का प्रयोग किस नत्त में कियाता है? तो वह आपका चाचरी नत्तर llega पूछ कहा जाता है अगले की बात करते हैं अगला नत्य है आपका सन्राव नत्य यदि हम सन्राव नत्य की बात करें तो सन्राव नत्य युद्ध कोशल का एक अनोखा नत्य है और पहले ठाकुरी राजा तथा दूसरे ठाकुरी राजा का पुत्री का अप्रहण करने जाते थे और व नत्य की बात करते हैं तो अग्ला नत्य आपका घूगती नत्य। गडवाल का गीत प्रधान नत्य है जो यह फोक्टी नत्य है यह गडवाल का गीत प्रधान नत्य है और अविवाहित लड़कों द्वारा इस नत्य को किया जाता है अगला नत्य आता है आपका बनवारा नत्य है अगला नत्य है आपका बनवारा नत्य है देखे बनवारा नत नत्य की बत की जाए तो मद्धिकालीन विनोध नत्य की तरह यह समवैस का ननन्द भावी को चड़ाने वाला एक विनोधी नत्य है या हस से भरा समवैस का मतलब एक ही वैस उमर की एक ही उमर के ननन्द और भावी के बीच में जो चड़ाने वाला एक विनोधी नत्य होता है हस्य प्रकार का जो नत्य होता है उसी प्रकार का नत्य है आपका बनवारा नत्य है अगले नत्य क्यों चलते हैं अगला नत्य है आपका जात्रा नत्य है यदि हम जात्रा नत्य की बात की जाए तो जात्रा नत्र विशेश कर इस्त्रियों द्वारा किया जाने वाला नत्य है जिसमें किसी पर्व देवता का वर्णन मुख्य रूप से होता है और बंगाल की जात्रा इसी के समान होती है जिसे हम किस नाम से उत्रहण में भी देखते हैं जात्रा यत्र मतलब एक प्रकार से स्त्रियों द्वारा यह नत्य किया जाता है जिसमें किसी पर्व या देवता का मुख्य रूप से वर्णन महापर होता है अगले नत्य क्यूर चलते हैं अगला नत्य है आपका शिव पार्वरती नत्य देखे शिव पारवती नत्य के बारह में आपको ग्यात होगा कि यहां नत्य बद्दी तथा मिरासी शिव के कथानक को लेकर पारवती के जन्म से लेकर उनका विवा, सन्योग, वियोग, पुत्र प्राप्ति, आधी अवस्था का विभिन प्रकार से वहाँ पर नत्त किया जाता है, वह नत्त कलाता है शिव पारवती, मतलब यहाँ पर शिव जी और पारवती जी का जो जीवन काल रहा है, जो जीवन के उनकी घजनाएं रही हैं, उनकी जो कथाएं रही हैं, उनकी कथाओं के आधारित यह शिव पारवती नत्य वहाँ पर किया जाता है, बद्दिया मिरासी शिव के कथानक को लेकर वहाँ पर शिव पारवती विवा किया जाता है, जिसमें उनका संयोग, उनका वियोग, उनकी प्राप्ति उनके विभिन प्रकार की आवस्ता होगा वहाँ पर वर्णन किस रूप में क्याता है नत्य की रूप में किया जाता है। अगले नत्य की बात करते हैं तो अगले नत्य है आपका नट, नटी, नत्य, दानकी का नट, नटी, नत्य, देखें कला संस्कृती में बहुत important है questions बनते हैं, चाहे वो फिर PSC का exam हो या फिर उत्राखन की किसी भी जीके संबंधित exam हो, यदि हम नट, नटी, नत्य की बात करे तो नठ, नटी, नत्य, जन समाच के मनोरंजनार्त यहा लोग नट्य, नट्य का हाज सिपून्ण प्रसंग अपने नट्य में रखते हैं, और ऐसे नत्य का आयोजन मेले से अधिक होता है, दानकी का मेले में अधिक होता है, तो आप कैसकते हैं कि नत, नत्य जो नत्य है वो अगला नत्य है आपका दीपक नत्य की बात करें तो दीपक नत्य पैरंब में यहां नत्य थाली नत्य के ही समान होता है और अंत्य में थाल सजाकर नत्य क्या करती है उसको नस्ट कर देती है और उस पर नत्य भी करती है धनकीगा दीपक नत्य धनकीगा एक प्रकार से थाली नत्य के समान ही होता है धनकीगा और उस थाली को सजाय जाता है और उस पर नत्य किया जाता है अगला नत्य आता है आपका तलवार नत्य की बात करें तो तलवार नत्य छोलिया नत्य भी कहा जाता है तलवार नत्य को हम श्रक आया जाते हैं और धोल धंगाओ के सवरों में तलवार चलाने का इस्तृ पूरुषो का नत्त वीर भावना से ओत प्रोत होता है जाता है जिसका नाम भी क्या है दलवार नत्य है अगला नत्य कुन सा है आपका केदारा नत्य है ज़िए भी की जाता है अगला नत्य है आपका थाली नत्य है ज़िए हम थाली नत्य की बात करें तो थाली नत्य बद्धी ढोलक तथा शारंगी वजा कर गीत की प्रथम पंक्ति में गाया जाता है और उसकी पतनी या तालियों के साथ विभीन मुद्रा में नत्य पस्तूत करती हैं यह कहलाता है आपका थाली नत्य अगले नत्य की चलते हैं तो अगला नत्य है आपका चोती पसारा नत्य देखें ति हम चोती पसारा नत्य की बात की जाए तो चोती पसारा नत्य के महिने में क्या होता है जो चोत का महिना होता है धानकीगा जो बोसकते हैं जो चोत का महिना होता है उसमें सारे वेविसाइक जातियों के लोग अपने अपने ठाकुरों को घर में जाकर आगे उनके यहां पर गीत काते हैं उनके नाच काते हैं तो वह होता है आपका चोती पसारा नत्य तो यह थे हमारा कला संस्क्रती से सम्मंधित कुछ उत्तराखंज के विशेश नत्य जिनको हमने यहां पर देखा तो आईए शुरू करते हैं next topic उत्तराखंज के प्रमुख लोक गीत तो सरवपथम जो लोक गीत आता है वह है हमारा चोफूला गीत देखें चोफूला जो गीत है वह प्रेम वह मिलन का गीत माना जाता है तो आप कह सकते हैं कि यह प्रेम वह मिलन का गीत है जिसमें इस्तरी वह पुरुष द्वारा सामुहिक रूप से गाए जाने वाला नत्य प बात करें तो खुदेड गीत एक प्रकार का विभाह गीत है और इस गीत का जो विशय है वह अपने प्रिय जनों माईके वाले पती पतनी से बिछणना होता है तब खुदेडगीत गाया जाता है मतलब इसका जो विशय होता है एक प्रकार से वियोग शंगार की रूप में आप इसको देख सकते हैं जिस प्रकार यह दिम आपको वियोग रसका एक उधारन बताऊं जिस प्रकार से वियोग शंगार रसका उधारन है उसी प्रकार जो खुदेडगीत है वह भी एक प्रकार का विवाह गीत है जब वियोग होता है जब प्रिय जनों से जब उसकी बाली का दूर होती है या पती से पतनी दूर होता है या पतनी से पती दूर होता है तो सुन्ग में जो वियोग होता है उसके रूप में खुदेर गीत गाया जाता है अगले गीत के और बात करते हैं तो अगला गीत है आपका चोमासा गीत यदि चोमासा गीत की बात की जाए तो चोमासा गीत यहां राह विरह गीत है दानकीगा यह राह विरह गीत है अधिक वर्षा तथा प्रिया मिलन की आशा में चोमासा गीत गाया जाता है अगले गीत क्यों चलते हैं अगला गीत है आपका छपेली गीत नाकीगा अगला गीत कौन सा है आपका अगला गीत है आपका छपेली गीत देकि जो छपेली गीत है वो मेला और विवा आदी उस्साव पर गाया जाता है तैदा कि ये जो छपेली गीत है वो मेला एवं विवा आदी उस्साव पर गाया जाता है अगले गीत के और चलते हैं अगला गीत है आपका जुमेली गीत जुमेली गीत है वह गड़वाल छेतर में बसंत पंचमी से नारकिगा जुमेती गीत में बसंत जो रितू होती है, महां से विशुवत संक्रान्ती के बीच में यहां गीत गाय जाता है, वेदना पूर्ण गीत होता है, और यहां महिलाओं द्वारा, नारी द्वारा प्रस्तूत किया जाता है. अगला गीत आता है आपका बारह मासा गीत यदि बारह मासा गीत की बात की जाए तो बारह मासा गीत में इस पकार की गीतों में बारह महिने के लक्षणों का वर्णन किया जाता है और यहां मुख्य रूप से मोसम पूर्व तथा प्राक्तिक सोंदर को वर्णित करते हैं अगला गीत आता है आपका बाजू बंद नत्य गीत जड़ी हम बाजू बंद नत्य गीत की बात करें तो जो बाजू बंद नत्य गीत है वह विभास से संबंदित एक गीत है दाना किएगा किस संबंदित गीत है आपका एक विभास संबंदित गीत है और जो पेड की नीचे बेट कर गाया जाता है और यह रवाई जोनपूर छेतर में गाया जाने वाला प्रणाय संबाद नत गीत है तो वह हो गया आपका बाजू बंद नत गीत आपका वह सकते हैं कि रवाई जोनपुर छेत्र में गया जाता है अगले गीत को चलते हैं अगला गीत है आपका चुरागीत एदि जोट चुरागीत की बात करें तो जो चुरागीत है वह युवा चरवाहों को सीख देने के लिए बुड़े चरवाहों द्वारा गया जाता है देखी जो चुरा गीत है वो जो चारा जो चरवाह होते हैं मतलब जो गाई भेंच जो चराते हैं जो चारा वाहक के रुप में होते हैं जो चारा बोसकते हैं कि जो चरवाह होते हैं जो वहां के उनके पश्यों को चारा प्रापती है तो उनको घुमाते हैं उनका विच्रन कर जाये तो चोती पसारागीत ओजी बद्दि मिरासी आदी जाती के लोग अपने यजमान के यहाँ पर आने पर इस प्रकार की गीद गाते हैं तथा उनकी इस्तरिया नत्त करती हैं, मतलब यह जो जाती हैं ओजी बद्दि मिरासी, यदि इनके घर में कोई महमान आता है, कोई यजमान पधारते हैं तो उनके लिए चोती पसारागीत गाया जाता है और उनकी जो इस्तरिया होती हैं महाँ पर नत्त भी करती हैं, अगला नत्त है आपका कुलाचार विर्दा वली गीत धनकी है कुलाचार विरुदा वली गीत, यदि हम कुलाचार विरुदा वली गीत क गुडगान भी करते हैं अगले गीत को चलते हैं अगला गीत है आपका जागर गीत देखे जागर गीत की बात कीजिया तो जागर जो गीत होते हैं वो देवताओं की गीत माने जाते हैं इसमें विभिन संप्रदाय का भी प्रभाव मिलता है और इन्हें देवताओं पुरानि जीत क्रशी एवं सम्मधित तथा कुमाओं में प्रचली थे, इस गीत को क्रशक पुष्च पूर्नया के साथ खेतों में काम करते भी गया जाता है जिसका नाम है हुड के बोल गीत अगले गीत क्यों चलते हैं? अगला गीत है आपका छोपती गीत यदि हम छोपती गीत की बात करें तो छोपती गीत मुख सामुविक रूप से गाय जाने वाला प्रिया मिलन प्रधान गीत है और ये मुख्य रूप से खाई जौनपूर में अधिक प्रसलित है और इस प्रकार की विशेस्ता है कि इसमें हुड़का बजाने वाला ही गीत गाता है तथा जो अन्यवक्ती होते हैं वो इस गीत कारण लेते हुए नत्य करते हैं तो छोपती गीत धनकी का हुड़का बजाने वाला गीत जो होता है व्यक्ती वही गाता है और अन्यवक्त महाँ पर नत्य करते हैं अगला गीत है आपका बेर गीत अगला नत्य कौन सा हो गया आपका बेर गीत यदि हम बेर गीत की बात करें तो जो बेर गीत है वह कुमाउच चेतर में प्रतियोगिताओं की रूप में आयोजित होने वाला एक प्रकार का तर्क प्रधान नत्य गीत है इसमें बेरिया कुशागर बुद्धी वाले गायन के माध्यम से अपना पक्ष रखते हैं वो कौन सा कहलाता है बेर गीत नत्य कहलाता है अगला नत्य है आपका बसं बसंती गीत की बात की जाये तो बसंत रित्तु के आगमन पर गडवाल चेतर की जो किशोरिया है वे घर के आंगर में देहली को सजाती है और उस पर गाना गाती है और देहलियों को तथा द्वारों को सजाने के लिए जो किशोरिया होती है वो फायूली के फूल का प्योग करती हैं तथा ये जो गीत होते हैं जहां गीत विरहर प्रकार के गीत होते हैं देखे बसंत गीत मतलब सिदी सी बात है बसंत दितु के आगमन पर जिस प्रकार पेड़ पोधे जीव जनतु खुशी मनाते हैं उसी प्रकार जो वक्ती है जो जनता है वह भी एक प्रकार से जो ऐधि, हम विशेष देखे तो उत्तराखंज की जो किशोरिया हैं, वे भी घर की आंगण को सजा जा जेती हैं, तो ठुल खेल जो गीत है, वहाग घीत भाधरपद महा में कर्श्न जनलमास्तिमी के आईSome सर पर कुमाओ चेतर में पुर्शो द्वारा गाया जाता है तो ठुलखेल गीत कहां गायता है भादरपत महा में कष्ण जनमास्तिमी का उसर पर कुमाउ छेतर में पुर्शो दोरा गाया जाता है अगला गीत है आपका भंडो गीत यदि हम भंडो गीत की बात करें तो गड़वाल चट्र में इन गीता को पवड़ा गीत भी कहा जाता है और यहाँ मुख्य रुप से विरो की जीवनी से संबंधित होते हैं जिनको क्या कहा जाता है भंडो गीत कहा जाता है अगागीध है हमारा अगला रम्मान, नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है आपका रम्मान, जदिम नेक्स्ट क्यों चलते हैं तो जो नेक्स्ट हम देखने वाले हैं वह है आपका रम्मान, और रम्मान नत्य में बहुत से देवताओं के मुखोटे लगाकर नत्य बदेशन किय जाता है यूनेसको ने रम्मान विश्व अमुर्त सांस्क्रदिक धरीहर को भी अपने यूनेसको की लिस्ट में शामिल किया है तो उत्रागंच के लिए बहुत इंपोर्टेंट है इसको में यहाँ पर एक स्टार दूँगा जरूपड़िएगा नर्मान नत्य के मारे में कि जो रम्मान नत्य है भाया जी धानकीगा इसमें बहुत से देवताओं के मुखटे लगा कर नत्य वदशन किया जाता है और यूनेसको ने रम्मान विश्व अमुर्त सांस्क्रदिक धरोर को भी रम्मान के रूप में शामिल किया है अगला आता है आपका भगनोल गीत अग हुडके तथा नगाडों की धुन पर नत्य करते हुए गाया जाता है और निवली भी छेत्र का अनुभूती प्रदान करता हुआ एक गीत मान सकते हैं तो भनगोल गीत धनकीगा कुमाव छेत्र में हुडके तथा नगाडों की धुन पर नत्य करते हुए गाया जाता है तो तो आइए शुरू करते हैं उत्तराखंड की वास्तुकला, देखे तिम उत्तराखंड की वास्तुकला की बात करें, तो राज में वास्तुकला की जो प्राचिन्तम सबूत हैं वह काली सी नदी से लेकर, माफ किजए का, काली सी के निकच से लेकर जगध गराम के उन इस्थलों से प्राप्त होते हैं, जो की, शील वर्मन ने जो आश्यों मेग यग कराया था, अब राज्यम एदियम वास्तुकला की विकास की बात करें, तो इस्टेट के वास्तुकला की एदियम डेवलोप्मेंट की बात करें तो उसका जो विक्या से मुख्य रुप से चार रुप में देखा गया है सामान निभवन, देवालाई, राज प्रसाद और नोले में यदि हम देखें तो यह चार प्रकार की वास्तु कला हैं जिनको हम यहाँ पर डिटेल्स में आगे हम पढ़ेंगे यदि अगल प्रसाद निभवन की पहली तथा दूसरी तथा तीसरी पान तथा प्योल कहा जाता है उत्त्रा घंज में तो तनकी का वास्तु कला कहीं एक कुछ पॉइंट होते हैं तो आपको यह चा राज्य में बधरिनात, केदारनात, गंगोत्री, यमनोत्री, हरिद्वार की जो यात्रा हैं मारगों पर असंग के देवाला आश्रम इस्थी थे जो यहां की वास्तुकॉला को भी दिखाते हैं इसके साथ जगत ग्राम में इटो से बनी एक गरुड आकार की वेदिका भी प्राप्त हुई है कोशन आगया की गरुड आकार की वेदिका है वह कहां पर प्राप्त हुई है तो वह हुई आपकी जगत ग्राम में इटो से बनी एक गरुड आकार की वेदिका प्राप्त हुई है तो ये छोटा सक वास्तुकला के रूपे में आपको बताया है, अब हम आईए अगला टॉपिक शुरू करते हैं, उत्तराखंड की मुर्तिकला, देखें उत्तराखंड के दी मुर्तिकला की बात की जाए, तो उत्तराखंड में अधिकान से जो मुर्तियां हैं, वो इस्थाप मुर्ति कला इस्थापत्य हम यहाँ पर देखने वाले हैं तो उत्राखाई में जो जो धाम हैं जो धर्म हैं उनसे संबंधित जो मुर्तिया प्राप्त हुई हैं उनसे संबंधित हम यहाँ पर देख लेते हैं तो सबसे पहले शेव धर्म से संबंधित मुर्तियों को हम यहाँ पर देखने वाले हैं शेव धर्म से संबंधित मुर्तियां सरपथम लकुलीश की मुर्तियां लकुलीश की मुर्ति देखें लकुलीश की मुर्ति की बात की जाये तो जागेश्वर के लकुलेश मंदिर में शिव जी की मुर्तियार प्राप्त हुई है इनमें ही शिव का रूप उल्लेख किया गया है जिनमें भव्य मुखच जटाओं से मंजडित उनको बताया गया है कानों से लटकते हुए आभुचन तथा कारूनीमा आभा को यहाँ पर दिखाया गया है वह है आपके लकुलेश की मुर्तिया तो लकुलेश की जो मुर्तिया है वो जागेश्वर के लकुलेश मंदिर में शिव जी की मुर्तिया प्राप्त हुई है जहाँ पर उनकी जो भव मुख्य जटाओं से उनको दिखाया गया है कानों में लटक्तिव उनके अभोषन करुणी का आभा को दर्शाते हैं धरकी करुणी मा आभा को दर्शाते हैं ये मिस्प्रिंट हैं आपर करुणी मा है वो माफ कीजिका उसके लिए करूरीमा आभा को दरशाती है लकूलिश्की मूर्तियों में अगला है आपका नत्त की मुद्रा में शिव जदि हम शिव जी को देखें थो भारत में आपने देखा होगा कि जो उत्तर घंज सदे हो है वह आधिकतर मनदिरों में, यधि हम देखें, तो शिव जी के मनदिरों के रुप में उबरहा है, अधिक साधि के आपड़, शिव मंदिर है, जिसमें जागेशो नाथ मंदिर, गोपेजनेशो नाथ मंदिर में जो नत धारी मुरतियां है, वह एक प्यकार से मुरतिकला को दर अगला है आपका वजरासर मुद्रा वजरासर मुद्रा देखिए वजरासर मुद्रा के रूप में हम देखें तो केदारनात मंदीर का जो द्वारपटी का है धानकीगा केदारनात मंदीर के जो द्वारपटी का है वहां की शिव की वजरासर मुद्रा उतकिन की गई है और श अगला है आपका बेजनात की मूर्थी की बात की जाए तो बेजनात की मूर्थी के चारहात से जो विभिन मुद्रव दिखती हैं उनकी जांग पर पारवती जी विराजवान हैं जिन्हों में मलहार, करगणी, राधी, भवभुशन, दारण किये हैं और बेजनात का पाचिंत काली मठ की प्रतिमा से मिलते हैं और इस मूर्थी की दस भुजाएं तथा तीन मूख है दानकी का जो बदरीनात की मूर्थी है उनकी दस भुजाएं तीन मूख हैं जो अब तक प्राप्त शेव मूर्थियों में सबसे विशिस्ट लक्षन और अलेक प्रकार की विशेशता को दर्शारती है बदरिनात की मुर्थी अगली मुर्थी और चलते हैं अगली मुर्थी है आपकी नत्य करते गणपती जी की मुर्थी ना रखीगा नत्य करते गणपती बब्बा की मुर्थी देखें नत्य करते गणपती जी की मुर्थी की बात की जाए तो जोशी मठ में ग गनेश देवता नत्य मुद्रा में आठ भुजाओं से युगते हैं, मतलब उनकी आठ भुजाओं हैं और नत्य कला में गनेश जी विराजबान हैं, जोशी मठवें, गनेश जी की एक मात्र एसी विशिस्ट प्रकार की मुर्ती महाँ पर आपको देखने को मिलेगी, अगला ह गनेश जी की एक विशिस्ट मुर्ती है, और मुर्ती के चार हाथ एवं छेतर हैं, जो करमश दो पंक्तियों में तीन-तिन की संख्या में इस्थापित होते हैं, जिसमें गनपती एक मोर की बीट पर सवार है, तथा दोनों और जो दो मोर हैं, जो देवता के ओन निहार रहे हैं, तथा इस मुर्ती पर दक्षिन कला का बभाव भी हमको देखने को मिलता है, तो लाखा कंडल की जो मुर्तिया हैं, मैं आपको बता चुका हूँ कि गनेश जी की मुर्तिया हैं, और उनके चार हाथ रहें, चार हाथ हैं, और दो पंक्तियों में तीन-तिन संख्या में इ मिलता है, अब आता है हमारा शियो-धर्mä के बाद, वेशनव-धर्म से सम्मन्धित मुर्तियां, अब हम यहाँ पर देखेंगे कि वेशनव-धर्म से सम्मन्धित कौन-कौन सी मूर्तियां, साब माफ क jejwenं मूर्तियां उत्र tillsते में में अधिर स्ञा करैं बाद में देखें तो उत्राखण्ज का जो प्रमुख दूश्रा धर्म है वो है आपका वेश्णो संप्रेदा या वेश्णो धर्म यहाँ पर केदार की भाती, पंच बदरी की कलपना तता विश्णु के जन्म से सम्मन्धित भी मुर्ति आमको उत्राखण्ज में देखने को मिलती हैं तो आई तो आजी सज्जा पर विशेश बल दिया गया है जिसमें शरीर के खाली भागों की सुगमता को देखना बहुत ही कठीन होता है को कि जो मुर्ति है देवलगड़ की विश्णु जी की वो पूरी की पूरी विशेशता बोब तके इसकी क्या है कि वो पूरी की पूरी आभू हो सकते हैं वामन मूर्ति जो वामन हम अवतार हुआ था उन अवतारों में से वामन जी के । प्रतिमदा करा काशिपूर उत्राखज में देखने के मिलती है जो की रेती ले पत्थर से निर्मित है अगली मूर्ति है आपकी शेष्श शयन मूर्ती की 박श तो शेश शायन मुर्ती विश्णू की है अधिकांश मुर्तियों में से एक मुर्ती है, जिसकी मंदिरों की प्याचिर प downstream दवाराओं पर उत्किर्ण की गई है शेश शायन मुर्ती, अब वेशनों मूर्तियों की बाद आता है हमारा ब्रह्मा की मूर्तियां देखें ब्रह्मा जी की मूर्तियों की बात करें तो ब्रह्मा देवता की सबसे पहली जो मूर्ति है वो घाट में रतना देवी के छोटे मंदिर की शीश पटिकापर उतके इन मिलती है जिसमें देवता की चार भुजाय दिखाए गई है और वो कमल पर आसित हैं अब सिधी सी मूर्ति को चलते हैं अगली मूर्ति में देखेंगे हम सूर्य तथा नव ग्रहों की मूर्तियां उत्राखंज में कौन कौन सी देखने को मिलती हैं तो चलिए सूर्य पूजा दे संबंधित यदि हम उत्राखंज में मूर्तियों की बात करें तो उनमेश जागेश्वर बेजनात की जो सूर्य प्रतिमा हैं उनको हम यहाँ पर देखने वाले हैं जिसमें अधि हम द्वारा हाठ की बात करें तो द्वारा हाठ है इसमें सूर्य की जो मुर्ती है वह देवता संभंग मुद्रा में खड़े हुए हैं अगला जो जागेशोर की जो सूर्य मुर्ती की में अधिम आपको थोड़ी जीटेल देना चाहूं तो जागेशोर की जो सूर्य मुर्ती है इस मुर्ती की अधिम देखें तो इस मुर्ती की जो उचाई है वह तीन फिक्टे तता काले पत्थर से निरिमिती है जागेशोर की सूर्य मुर्ती है और देवता संभंग मुद्र में साथ घोड़े से मंजित रत में खड़े हैं तता मद्ध के अश्व पर अरुण आसी थे हैं आपने देखा होगा सूरी भगवान को साथ प्रकार की घोड़ों से मंजित रत में बेठे हैं और अश्व पर अरुण उनके आसी नहें धानकी का जागेश्वर की सूरी मुर्थ की हमें विशेस्ता यहां पर देखिए अब हम बात करेंगे उत्राखंज के देवताओं की बात हो गई तो हम देवियों से अच्छूते नहीं रह सकते हैं इसलिए हम देखेंगे उत्राखंज में देवियों की मुर्तियां सरफ़त हम बात करेंगे मेखंडा की पारवती माता क की मुर्ती की बात करें तो पारवती को माया गोरी के नाम से भी जाना जाता है और उत्राखंड में इनकी बहुत सारी मुर्ती मिलती है और जिनमें देवी अंजली हस्त मुद्राओं में भी आसी ने जो कहां पर मिली है आपको खंडा में मिली है अगला है हमारा लाखा मंडल क गोरी प्रतिमा गोरी वही मा गोरी एक परवती का रूप देखे लाखा मंडल की गोरी प्रतिमा की बात करें तो इस मुर्ती में देवी जी को तपस्या करते हुए दिखाया गया है जो विचार लप्टो के मद्दे खड़ी हुई है और शेली की दस्टिय से यह मुर्ती जिनात संग्रालय से दुर्गा खड़ी मुर्ती तथा जागेश्वर काली मच की सिह वहानी प्रतिमाएं विशेश रूप से देखने को मिलती है तो जो शक्ती रंभा देवी का है वह उत्त्रा खंजा बहुत फेमस हैं और इस देवी के का जाता है कि इस रोग की प्रथम अगला है हमारा गाज लक्षमी देखें गाज लक्षमी की बात करें तो गाज लक्षमी जो मुर्ती है वह द्वाराहार तथा अलमोडा से प्राप्त होई है तो यहाथी उत्त्रा खंज की मुर्ति कला जो की समाप्त हो चुकी है तो आईए शुरू करते हैं उत्त्रा खंज में चित्रकला दानकी का इस पूरे वीडियो में आपको कला संस्कति पूर्ण डिटेल में एक वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी तो आईए शुरू करते हैं उत्राखंज में चित्रकला से देखिए उत्राखंज में दिये हम चित्रकला की बात करें तो कीमनी, हुडगली, पेटशाल, फल सीमा, आदी विभिन प्रकार के प्रागिति हासी गुफाओं में चित्र कला के सबसे प्राचिंतम शेल चित्र हम को देखने को मिलते हैं। अडमोला, चेल चित्र में मानों को शिकार करते हुए वहाँ पर प्रदर्शित किया गया है, जिसमें एक दूसरे के हाथ में हाथ डाल कर मानों की नत्मुद्राओं को हम यहाँ पर देख सकते हैं। अगली बात करते हैं मध्ध एवं आधुनिक भारत की चित्र कला की। बात हो चुकी प्राचिन चित्र कला की तो उसी पेकार हम देखते हैं मध्ध एवं आधुनिक कालिन चित्र कला की। देखें मद्धें आधुनिक कालिन चित्रकला की बात की जाए तो विद्वानों के अनुसार गड़वाल में चित्रकला का जो आरंब हुआ था वह पंद्रवी शताबदी के मद्ध में शुरू हुआ और यह काल महराजा बलभदर शाह का था जो की पंद्रवी शताबदी के आ भी करना शुरू हो गई थी इसके बाद महाराजा बद्र शाह के बाद महा के राजा फते महाराज भारा चित्कला का पोशन किया गया तता साहित्यकारों को भी पशले दिया गया गड़वाल नरेश पतिवी के शाषनकाल में यदि हम देखें तो मुगल शहजादा सुलेमान सिखों के दो चितरकार तुवर्ष यामदास और हरदास गड़वाल में बस गये तता हरिदास के वंशुजों में गड़वाल शेली के विकास में इन्हों ने कार्य किया तो धनकी के गड़वाल शेली के विकास में हरदास और वह सकते हैं कि कुवर श्यामदाद धनकी के तुवर नहीं है यह कुवर है कुवर श्यामदाद जी ने इस शेली का विकास किया गडवाली चितर शेली एक प्रकार से पहाड़ी चितर शेली का ही भाग है और यही इसकी एक मुख δारा मानी जाती है इसी के साथ हर्दास की जो पुत्र थे हिरालाल उनको गड़वाल शेली का सुत्रपात करता माना जाता है तथा भोला राम तोमर को सबसे महान चित्रकार भी माना जाता है अब कोशन आग गया कि गड़वाल शेली का सुत्रपात किसको माना जाता है तापको ग्याद होना चीए हीरा लाल को गड़वाल शेली का सुत्रपात माना जाता है तता भोला राम तोमर को महान चित्रकार के रूप में भी माना जाता है तो आईए शुरू करते हैं उत्राखंज की लोक चित्रकला के बारे में हम यहाँ पर आप देखेंगे तो उत्राखंज की लोक चित्रकला की बात की जाए तो उत्राखंज की लोक चित्रकला में सबसे पहले हम देखेंगे दानकी का सरबत हम देखने वाले हैं बार बूंध की बात की जाए तो परंपरा के अनूशार कुछ निश्चित बिंदूओं का बना कर उनकी रेखाओं से जोड़कर दिवार पर विभिन नमोने बनाये जाते हैं दानकी का यहाँ पने बिंदू नहीं, यह है आपका बिंदूओं को बना कर उनकी रेखाओं से जोड़ कर दिवार पर विभिन प्रकार के नमूने बनाए जाते हैं, और इस प्रकार की जो विभिन प्रकार की नमूने बनाएगा हैं, उनको विभिन रंगों द्वारा भर दिय जाता है तो बार भूंद एक प्रकार की लोग चित्रकला है जो की दिवाल पर बनाई जाती है अगली चित्रकला की ओर चलते हैं हाँ तो अगली चित्रकला थी एशन एशन की एदि बात की जाए तो एशन चित्रकला की एदि हम देखते हैं तो एशन शब्द का जो कलपना है एशन शब्द के दिम कलपना की बात करें तो एशन जो शब्द है वो अलपना का एक इस्थानी रूपांतरण है जो की मांगली का उसर पर आंगन से प्रवेश द्वार तक देली पर पूजा इस्थल की भूमी उनकी दिवार बेठने की सीड़ी या बेठने की पीड़ी तुल प्रवेशाल होसा नंगिन नमुने के लिए तो एश्थानी रूपत होती है तो एशन प्रवार पानी एक इस्थानी रूपांतर ही अगला देखते है तो इसी में जो एशन होता है वह एशन कघनaking सोर्णीय ऐसी पंदें दिया जाती है और कई ऐसारी याथ है अगला है आपका나 जीूति मात्रका की देखा जाए तो जो जूती मात्का है इसमें विभीन देवी देवताओं को विभीन रूपों में दर्शाए गया है तथा उनने अलग-अलग पकार से रंग में भरा जाता है तथा जो जन्मास्च में होती ही जो दशेरा है तथा दिवावली ये जो वो हैसे डिकारा की अधिबात की जाये तो दिकारा देवी देवताओं की मिट्टी की तीन दिशाओं में उभार दार उड़ते हुई होती है और इनको कपास मिर्शी चिकनी मिट्टी से लड़कियां और इस्त्रियां बनाती हैं. देखिए धनकी का जो दिकारा है इनको उकारा उभारा जाता है धनकी का उभारा जाता है तो जो दिकारा है वो देवी देवताओं की मिट्टी में तीन दिशाओं में उभारा जाता है इनको उकारा जाता है धनकी का मिट्टी पर और इनमें कपास मिशी चिकनी मिट्टी से ल तो दिकारा भी एक प्रकार कि हमने यहां पर कला देखी अगला है आपका प्रकीर्ण देखे प्रकीर्ण की बात की जाए तो प्रकीर्ण प्रकीर्ण अंगोलियों से कागच दरवाजे चोराय पर आधी पर चित्रित किया जाता है अगला आता है आपका पोचरित्र देखे पो इस टाप से कुछ पदेचिन्य बनते हैं, और यह तो उत्राखण के आनेक आधि इस्टेट में भी देखनेकों मिलता है, तो उत्राखण में विशेश में इसको पो के नाम से भी जाना जाता है, अगला ये आता है हमारा वसूधारा चित्र, येदि वसुधारा चित्र की बात करें तो वसुधारा चित्र यहां घर की पूझा इस्थल पर पहली की पैयरों से लिखकर विश्व आरके पतनी ढोल की धारा से बना चित्र होता है यहां विशेश आउसरों पर इसको बनाया जाता है देखिं यहाँ घर के पूजा इस्तला पर पहली की गेरों से लिखा जाता है और विश्व विविन पेकार के जो धोल है, जो धारा है, उनसे बनावा चित्र होता है यह पतनी यहाँ पर थोड़ा मिस्प्रिंट है, इसके लिए मैं छमा चाहूंगा, यह यहाँ पर मिस्प्रिंट है, तो धोल की धारा से बना हुआ वसु धारा चित्र होता है, और यहाँ विशेश आउसरों पर बनाया जाता है, पहिलों की गेरों से लिखा जाता है, और में शिल्प कला, तो आई यह शुरू करते हैं उत्राखंड की प्रमुक्चित्रकलाओं की या शिल्पकलाओं की बात करते हैं, तो पहला है आपका रिंगाल शिल्प, यदि रिंगाल शिल्प की बात की जाए, तो रिंगाल से कंडी, चटाई, सूप, तोकरी, मोस तयार किय जिनका उप्योग कशी घरेलू कारे के लिए किया जाता है अगला आता है हमारा कालीन एवं रेशा शिल्प ताफ सभी को ग्यात होगा जो कालीन एवं रेशा शिल्प है वह उत्राखंड के पिथोरागड जिले में गधार चूला तथा मुंसियारी छेत्रों में चमोरी जिले आधी भी बनाई जाती है अब हम देखते हैं तामर शिल्प की तो तामर शिल्प आपको कहां मिलता है तो ग्यात होगा कि जो अलमोडा का तामर शिल्प सबसे अधिक फेमस है सबसे अधिक प्रसिद्ध है और इस्थानी कारिगर टमटा तामबे से गागर लोटा पराथ आदी पंचपात वस्त्रों का निर्मार करते हैं तामर शिल्प के रूप में अगरा आता है हमारा अगला है मुद्रा शिल्प मुद्रा शिल्प में देखें तो मुद्रा शिल्प में राज के सभी छेत्रों में मिट्टी के बरतन दीब धिकाने बनाने का कारे किया जाता है ज अगला आता है हमारा कास्ट शिल्प देखें अगला है हमारा कास्ट शिल्प यदि कास्ट शिल्प की बात करें तो उत्राखंज राज्य की जो लकडी है वह बहुत ज़्यादा फहमास है उत्राखंज राज्य में लकडी की अधित्ता और वहां की बधानता के कारण कास्ट शिल्प सदेव के लिए प्रसिद रहा है और लकडी से पाली, लकडी, दानकी का यहाँ पर थोड़ा मिस्पिंट है, पाली, लकडी, कुमाया, भदेले, नाली, आदी का प्योग किया जाता है, आदी का निर्मान कास्ट गरूप में किया था, मतलब लकडी से बन गीत कार एवं गायक है, बीना तिवारी एवं हेमा ध्यानी कुमावनी ग्याईका है, गणेश विरान गीत कार एवं संगित कार है, जगदिश बकरोला गडवाली गीत गायक है, अनील बीस्ट गडवाली गीत गायक है, मीना राणा गडवाली गायका है, प्रितम भरतवान गडवाली गायक गीतकार हैं, संतोष खेतवाल एक पकार से ये भी गडवाली गीतकार गायक हैं, जीत सिहनेगी गडवाली के प्रमुक गायक माने जाते हैं, राजन सिंग चोहान एवं संजय जी गडवाली के संगितकार की रुप में देखे जाते हैं, चंदर सिहराही कुमा मुख राज्य के लोक कलाकार और यह लेक्चर यहाँ पर समापत कहता है जिसमें आम ने देखा उत्तरा खंज की कला संस्क्रड़ी एयों बने रहिए Study for Civil Services के साथ जैहिंद बंदे मात्रम